तो आप सभी को नमस्ते, प्रणाम। मैं आपका अपना ठाकुर Prakhar Singh और रात के दस बज चुके हैं और कहानी का जो सिलसिला है बदस्तूर जारी है। आज की कहानी सुना उससे पहले आप लोगों के दो महत्वपूर्ण सजेशंस हैं, सुझाव हैं जो आप लोग बार-बार मुझे देते हैं। इन दोनों सुझावों को मैंने बड़ी बारीकी से समझा और उसके बाद उन दोनों सवालों के या फिर दोनों सुझावों का जो जवाब है मुझे लगता है कि आज आपको दे देना चाहिए। शायद आप उस चीज़ को नहीं जानते या फिर आपको उस मामले में उतना एक्सपर्टीज़ नहीं हासिल है। पहला सुझाव आप लोग देते हैं कि जिस घटना के बारे में आप जिक्र करते हैं, जिस कहानी को आप सुनाते हैं, उस कहानी से संबंधित उस कातिल की तस्वीर, उस पीड़िता की तस्वीर या फिर पीड़ित परिवार की तस्वीर आप अगर वीडियो में लगा दें तो वीडियो में इंटरेस्ट बना रहेगा। बहरहाल बहुत सारे पत्रकार ये चीज़ करते भी हैं, लेकिन ना तो मैं मीडिया से हूँ ना ही मैं पत्रकार हूँ। मैं संविधान को, कानून को मानने वाला और उसी के हिसाब से जो कुछ न्याय संगत होता है वही कहानी आपको सुनाता हूँ। दरअसल जो कहानियाँ मैं आपके सामने रखता हूँ वो कहानी महज एक या दो दिन पहले की घटी होती है और हमारा संविधान भारत के प्रत्येक नागरिक को राइट टू प्राइवेसी का अधिकार देता है। यानी जो कहानियाँ मैं सुनाता हूँ वो कहानियाँ अभी कोर्ट तक नहीं पहुँची हैं, कोर्ट में अभी वो दोषी करार नहीं पाया गया है। भले ही उसने पुलिस के सामने अपना गुनाह कबूल कर लिया है, सारा मामला क्रिस्टल क्लियर है कि वही दोषी है, लेकिन जब तक किसी भी व्यक्ति को कोर्ट से दोषी न करार दिया जाए तब तक वो व्यक्ति मुजरिम ना होके मुलजिम होता है। और जब भी आप नोटिस करें कोई आदमी कोर्ट ले जाया जाता है तो उसके चेहरे को इसीलिए कवर किया जाता है ताकि उसकी पहचान गुप्त रखा जाए तब तक कि जब तक कोर्ट उसे खुद दोषी करार ना दे दे, और दोषी करार होने के बाद ही उसकी पहचान जनता के सामने, मीडिया के सामने उजागर की जाए। तो ये हर अपराधी का ये मौलिक और संवैधानिक अधिकार है कि वो अपनी पहचान को गुप्त रखे। और अगर संविधान में ऐसा प्रावधान है तो मेरा काम है उसकी उस प्राइवेसी का सम्मान करना। जिन मामलों में कोर्ट से सज़ा मिल चुकी होती है उन मामलों में मैं तस्वीर, फोटोग्राफ्स दिखा देता हूँ, लेकिन जिन मामलों में नहीं मिली होती है, भले ही वो व्यक्ति दोषी है, भले ही उसने चाहे जितना जघन्य अपराध किया, लेकिन संविधान का सम्मान करना एक अधिवक्ता परिवार से बिलोंग करने की वजह से मेरा पहला कर्तव्य है। क्योंकि हमारा पेशा सिर्फ संविधान से चलता है, उसमें जितनी पॉलिसीज़ हैं, जितने कानून हैं उनसे चलता है, ना कि मीडिया की तरह शोर शराबा करके कभी 2000 के नोट में चिप खोज लेना, कभी क्रिकेट स्टेडियम में किसी एलियन का मौजूदगी दिखा देना, ये चीज़ें हम नहीं कर सकते। इसीलिए जिस मामलों में तस्वीर पॉसिबल मैं दिखाऊंगा, जिनमें नहीं पॉसिबल उनमें नहीं दिखाऊंगा। ये तो रही पहली सवाल का जवाब। अब आपका दूसरा सवाल आए दिन आता है कि आप कहानी को खींच के बहुत लंबा कर देते हैं। इसके जवाब में महज मैं इतना कहना चाहूँगा कि अगर कहानी मैं छोटी सुनाऊंगा, कम सुनाऊंगा तो मुझे भी कम मेहनत पड़ेगी, लेकिन जो अधिकारी दिनों रात मेहनत बेचारी करते हैं, किसी केस पे काम करते हैं, उनकी रातों की नींद उड़ती है, न जाने कितनी सीनियरों से फटकार मिलती है, न जाने कितना मीडिया ट्रोलिंग का सामना करना पड़ता है, उसके बावजूद भी वो अपना पूरा बेस्ट देते हैं, किसी केस को सुलझाते हैं।
तो उनकी उस मेहनत को, उनके उस एफर्ट को शुरू से अंत तक अगर मैं ना दिखाऊं तो एक तरह से उनके साथ गलत होगा, क्योंकि पैसे के लिए ही हर इंसान सब कुछ नहीं करता। कुछ लोग अपने कर्तव्य को, अपनी जिम्मेदारी को मान के करते हैं, और पुलिस वाले और बाकी लोग जो सरकारी महकमे में हैं वो शायद अपने कर्तव्य के लिए ही बाकी काम करते हैं, वरना पैसे के लिए कोई भी अपनी जान को जोखिम में नहीं डालेगा। तो ये दोनों सवाल के जवाब थे, मुझे लगा कि आज आपको दे देना चाहिए, शायद तीन चार मिनट इसमें लग गया। अब सीधा सीधा आज की कहानी का रुख करते हैं, और आज की जो कहानी है आपके कलेजे को कहीं ना कहीं आज कचोट के रख देगी। कहानी फिरोजाबाद की है। कहानी फिरोजाबाद के शिकोहाबाद में एक इलाका लगता है पजाया रूकनपुर। दरअसल इसी इलाके में एक गरीब परिवार, मुस्लिम परिवार रहा करता था। परिवार का जो मुखिया था मुकीम, फल वगैरह की दुकान लगाता था। गर्मी का मौसम था तो लोग जूस पीने आते थे, ठीक ठाक पैसा कमा लेता था। सर्दियों में धंधा मंदा था। अभी जैसे तैसे करके उसकी गाड़ी पटरी पे आ रही थी। परिवार वाले भी खुश थे। परिवार में उसकी एक पत्नी थी, तीन चार बेटे थे, और जो सबसे बड़ा बेटा था जीशान, वो महज बारह साल का था। आए दिन ये बाहर रहता, पूरे पूरे दिन कमाता, जो भी पैसे मिलते उसको घर पे लाता, अपनी पत्नी फरमाना फरजाना को देता। पत्नी उन पैसों को अपने हिसाब से खर्च करती। ये फिर सुबह जो बचत होती उसको लेके निकलता, फल वगैरह खरीदता, फिर अपनी दुकान लगाता, जूस बेचता। पत्नी घर पे बच्चों का लालन पालन करती, चूँकि बच्चे अभी छोटे थे। जो सबसे बड़ा बेटा था वो भी महज अभी बारह साल का था। सारी चीज़ें ठीक ठाक चल रही थी, भले ही पैसे घर में कम थे, लेकिन जो शौक थे, जो ज़रूरतें थी वो भी कम थी, इसलिए परिवार खुश था। लेकिन इसी पिछले हफ्ते इस परिवार का जो सबसे बड़ा बेटा था जीशान, बारह साल का, वो अचानक से गायब हो जाता है। पिता घर पे आता है मुकीम, देखता है कि सारे बच्चे हैं लेकिन जीशान गायब है। शुरुआत में उसे लगता है कि कहीं खेलने गया होगा, लेकिन जैसे जैसे वक्त गुजरा जीशान जब लौट के नहीं आता तो पिता की चिंता कहीं ना कहीं बढ़ने लगती है। थोड़ी देर में माँ भी किसी काम से बाहर गई थी, वो लौट के आती है। सारी बात जो मुकीम था अपनी पत्नी फरजाना को बताता है कि जो जीशान है काफ़ी देर गुजर गई, अभी तक वो लौट के नहीं आया। अब फरजाना जब ये बात सुनती है तो उसका कलेजा कांप जाता है। वो फ़ौरन ही आसपास के मोहल्लों में, आसपास के घरों में जाती है। जाने के बाद पूछती है कि जीशान आया था या नहीं आया था। हर घर जाती, हर घर के दरवाजे को खटखटाती, लेकिन हर जगह से ना ही कहीं जीशान का पता चल रहा था, ना ही कोई ऐसा था जो बता सके कि जीशान आया था।
थोड़ा सा और वक्त गुजरा, थोड़ी सी शाम ढली। जैसे जैसे वक्त गुजरता जा रहा था, जैसे जैसे समय बीतता जा रहा था, जो मुकीम था, जो उसकी पत्नी फरजाना थी, अपने सबसे बड़े बेटे के लिए अब परेशान होने लगते हैं। धीरे धीरे उस बारह साल के जीशान के दोस्तों के घर सारे लोग जाते हैं कि शायद उनके यहाँ चला गया हो, लेकिन वहाँ से भी कुछ नहीं मिलता। आसपास के ग्राउंड्स पे जाते हैं कि शायद क्रिकेट खेलने चला गया हो या फिर फुटबॉल खेलने चला गया हो, क्योंकि बच्चे हैं, अक्सर निकल जाते हैं, बिना बताए चले जाते हैं। हर एक गली छानते हैं, हर एक कूचा छानते हैं, सारे स्टेडियमों की खाक छान लेते हैं, लेकिन कहीं से जीशान का कुछ भी पता नहीं चलता। रात भर जो माँ थी, जो बाप था, बेचारा अपने उस बारह साल के बेटे को खोजते हैं, हर घर जाते हैं, सबका दरवाज़ा खटखटाते हैं, लेकिन जब कहीं से भी उस जीशान का पता नहीं चलता तो अंत में इन्हें लगता है कि शायद पुलिस का सहारा लेना चाहिए, क्योंकि अगर कहीं गया होता तो अब तक लौट के आ जाता, और हो ना हो हमारे बच्चे के साथ कोई अनहोनी ज़रूर हुई है। जो पिता मुकीम था फ़ौरन थाने जाता है। जाने के बाद एफआईआर दर्ज करा देता है अपने बेटे की गुमशुदगी की और सारा बात बताता है कि कैसे वो फल बेचने बाहर गया था, लौट के आता है तो सारे बच्चे तो घर पे थे, लेकिन जो बड़ा वाला बेटा है वो गायब था। अब थाने में ऐसी रिपोर्ट, पुलिस वालों की भी हवा खराब। पुलिस वाले जांच पड़ताल करते हैं और सबसे पहले ये पता करते हैं कि जो मुकीम था क्या उसकी किसी से दुश्मनी थी, क्योंकि आमतौर पे अपहरण होने का जो मोन मेन मोटिव होता है वो महज दो होता है, या तो पैसे के लिए हुआ हो या तो दुश्मनी की वजह से हुआ हो। जिस हिसाब से मुकीम के परिवार की माली हालत थी, ऐसा कहीं से लग भी नहीं रहा था कि उसके बेटे का अपहरण कोई पैसे के लिए करेगा, क्योंकि जो आदमी खुद फल बेच के अपनी ज़िंदगी का गुजारा कर रहा हो किसी को पैसे क्या देगा। इसीलिए पुलिस वाले अब दुश्मनी के एंगल पे काम करने लगते हैं। पुलिस वाले मुकीम से पूछते हैं कि क्या आपको किसी पे शक है, क्या किसी से आपकी दुश्मनी है। अब ये सवाल जब मुकीम सुनता है तो मुकीम कहता है कि साहब हम गरीब लोग हैं, मजलूम लोग हैं, खाने को पैसे नहीं है, पेट में दाना नहीं है, तो किसी से दुश्मनी करके कैसे रह सकते हैं। अब ये बात जब पुलिस वाले सुनते हैं तो थोड़ा उन्हें और अजीब लगता है कि पैसे है नहीं तो अपहरण पैसे के लिए हुआ नहीं, दुश्मनी का कोई एंगल नहीं है, तो आखिर जिसने अपहरण किया होगा तो उसका मोटिव क्या रहा होगा। हो ना हो इस बच्चे का अपहरण नहीं हुआ है, ये कहीं भाग गया या फिर कोई और बात है। पुलिस वाले अब छानबीन करने के लिए, जांच पड़ताल करने के लिए इस जीशान के या फिर इस मुकीम के मोहल्ले में आते हैं और पड़ोसी से और आसपास के लोगों से पूछताछ करते हैं। पुलिस वाले भी इन माँ बाप की तरह पड़ोसियों से पूछताछ करते हैं, पूरे मोहल्ले में पूछताछ करते हैं। कहीं से भी कोई ऐसा इंसान नहीं था जिसने जीशान को कहीं जाते हुए देखा हो।
अब जब पुलिस वालों के हाथ कुछ लग नहीं रहा था, दिन धीरे धीरे बीतता जा रहा था, बच्चे को गायब हुए दो दिन बीत चुका था। पुलिस वाले भी धीरे धीरे अब उम्मीद छोड़ रहे थे, धीरे धीरे चिंता भी हो रही थी, अगर केस नहीं सुलझा तो बड़ी बदनामी होगी। मामला वहाँ के एसपी कुंवर रणविजय सिंह के पास गया। एसपी साहब खुद इस मामले को पर्सनली देखते हैं। देखने के साथ साथ आते हैं, आने के बाद दूर दूर तक पूछताछ करते हैं, बच्चे की फ़ोटो दिखाते हैं, सारी जांच पड़ताल करते हैं। इसी बीच एक आदमी एसपी साहब को बताता है कि ये जो बच्चा है जीशान, इसको मैंने इसके चाचा फरमान के साथ देखा था। फरमान इसको लेके कहीं जा रहा था और जिस हिसाब से आप टाइम बता रहे हैं, लगभग ये घटना भी उसी टाइम की है। अब पुलिस वाले जब ये बात सुनते हैं तो फ़ौरन ही उसके चाचा के बारे में, यानी फरमान के बारे में मुकीम से पूछते हैं। मुकीम कहता है कि साहब, फरमान तो मेरा छोटा भाई है, मेरे साथ रहता नहीं, कभी कभार आता है, खाना वगैरह खाता है, हम लोगों से मिलता है, मिलके चला जाता है, और मेरी जानकारी में तो उस तारीख को तो ये आया ही नहीं था। अब घर के मुखिया को पता नहीं कि चाचा आया या नहीं आया, उसकी जानकारी में चाचा नहीं आया और कोई बता रहा था कि उसने चाचा के साथ देखा। तो पुलिस वालों को लगता है कि ये जो रहस्य है, इस रहस्य से पर्दा तो अब चाचा ही उठा सकता है। इसीलिए पुलिस वाले अब उसके चाचा फरमान का एड्रेस लेते हैं, लेने के बाद फरमान को उठाते हैं, थाने लाते हैं। लाने के बाद जब पूछताछ करते हैं तो फरहान फरमान रोने लगता है और रोने हुए कहता है कि साहब, एक तो मेरा भतीजा गायब है, ऊपर से आप मुझसे ही पूछताछ कर रहे हैं, कम से कम किसी गरीब को, किसी दुखिया को इस तरह से ना परेशान कीजिए कि हम लोग धर्म से भी जाएं और धन से भी जाएं। अब पुलिस वाले बड़े असमंजस में पड़ते हैं कि चाचा आखिरी बार देखा गया था, चाचा खुद रोके कह रहा है कि आप लोग हमें फर्जी परेशान कर रहे हैं। बार बार जो चाचा था वो अपना मुस्लिम होने का विक्टिम कार्ड भी खेल रहा था कि साहब मैं मुसलमान हूँ इसलिए आप मुझ पर शक कर रहे हैं, सारी चीज़ें बार बार वो बोल रहा था। पुलिस वाले काफ़ी देर तक उसकी बातें सुनते हैं, लेकिन जब अंत में पुलिस वालों को लगता है कि कुछ ज़्यादा ही ओवर एक्टिंग कर रहा, तो पुलिस वाले अब इस फरमान से सख्ती से पूछताछ करते हैं और कहते हैं कि जो भी बात है चुपचाप बता दो, नहीं तो जब पुलिसिया अंदाज में पूछताछ होगी तो मुर्दे भी बोलने लगते हैं तुम तो फिलहाल अभी जिंदा हो। अब ये बात फरमान जब सुनता है तो फरमान का हौसला कहीं ना कहीं अब डगमगाने लगता है। धीरे धीरे फरमान अपना मुंह खोलता है और मुंह खोलने के साथ एक ऐसी कहानी सुनाई जिस कहानी से न जाने कितने रिश्ते, न जाने कितने नाते तार तार हो गए। दरअसल फरमान बताता है कि साहब अपने भतीजे जीशान को मैंने ही मारा है। अब पुलिस वाले जब ये बात सुनते तो उन्हें धक्का लगता है कि एक चाचा अपने 12 साल के भतीजे को क्यों मारेगा। पुलिस वाले अब मोटिव पूछते हैं तो इस मोटिव पे उसने कहानी सुनाई।
दरअसल जो फरमान था और जो फरजाना थी, ये दोनों एक दूसरे से प्यार करते थे। मुकीम दिन भर फल बेचता, अपनी पत्नी को टाइम नहीं दे पा रहा था। फरजाना दिन भर घर पे अकेले रहती। अकेले रहने के साथ साथ कहीं ना कहीं उसकी ज़िंदगी में भी अकेलापन था। बच्चे अभी छोटे थे, ज़्यादा फर फरजाना की उम्र भी नहीं थी। और इसी बीच जो उसका भाई देवर फरमान था वो आने लगता है। आए दिन आता, मुकीम घर पे नहीं रहता, फरमान रुकता, दोनों में बातें होती। फरजाना का टाइम कट जाता, मुकीम को भी अच्छा लगता। धीरे धीरे एक दूसरे के साथ टाइम काटते काटते, एक दूसरे का टाइम पास करते करते देवर भाभी में कब प्यार हो गया इन दोनों को खुद पता नहीं चला। अब प्यार हुआ, प्यार का कोई मोटिव नहीं था, कोई इसका फ्यूचर नहीं था। जो कुछ हो सकता था वो महज एक चीज़ थी कि ये दोनों एक दूसरे के साथ फिजिकल रिलेशन बनाते, और यही चीज़ अब ये दोनों आए दिन करने लगते हैं। मुकीम फल बेचने निकल जाता, जो देवर था वो घर पे आ जाता। देवर भाभी दिन भर साथ रहते, एक दूसरे के साथ संबंध बनाते। कभी अगर मुकीम घर पे आ भी जाए तो अपने भाई के साथ नॉर्मली बैठा देखता तो उसे बुरा भी नहीं लगता, ना ही उसे उतना डाउट होता, ना ही उसे उतना मतलब था। सारी चीज़ें बड़ी ठीक ठाक चल रही थी, लेकिन इसी बीच एक दिन जब फरजाना और फरमान यानी देवर भाभी संबंध बना रहे थे, तभी घर में एंट्री होती है बारह साल के लड़के जीशान की। जीशान स्कूल से अचानक से वापस आता है और आने के बाद अपनी माँ को अपने चाचा के साथ ऐसी हालत में देखता है कि देखते ही वो खुद अपनी आंखें बंद कर लेता है। अब बारह साल का जीशान थोड़ा बहुत समझदार था, उसे दुनिया का ज्ञान था। वो सारी चीज़ें फ़ौरन समझ जाता है कि उसकी माँ उसके चाचा कर क्या रहे थे और इस रिश्ते का मतलब क्या है। अब ये चीज़ जब जीशान देखता है तो देखने के बाद चुपचाप घर से बाहर निकलता है, बाहर शांति से बैठ जाता है। चाचा और माँ फ़ौरन कपड़े पहन के बाहर आती हैं, उससे बात करने की कोशिश करती हैं, लेकिन जीशान न अपने चाचा से बात करना चाह रहा था, ना ही अपनी माँ से। सीधा सीधा एक लाइन बोलता है कि तुम दोनों आज से मेरे लिए मर चुके हो। इतना बोलता है, बोल के वहाँ से चला जाता है। अब जीशान भले ही चला गया, ज़्यादा कुछ बोला नहीं, लेकिन जो उसकी माँ थी और जो उसका चाचा था, अब इन दोनों को डाउट होने लगा कि कहीं ऐसा ना हो कि ये जीशान जो है अपने पिता मुकीम के आगे मुंह खोल दे, और अगर इसने मुंह खोल दिया तो सारा का सारा खेल ही ख़त्म हो जाएगा। क्योंकि मुकीम जो है वो फरजाना को या तो मारेगा पीटेगा या तो तलाक दे देगा, और अगर तलाक दे देगा तो फरजाना को फरमान से शादी करना पड़ेगा। फरमान खुद शादी करना नहीं चाह रहा था। सारी चीज़ें एक दूसरे से ये दोनों डिस्कस करते हैं और दोनों के मन में बस एक डर था कि कहीं गलती से जीशान मुंह न खोल दे। बहरहाल एक दिन बीता, दो दिन बीता, जीशान ने इस बारे में किसी को कहा तो नहीं, लेकिन चोर की दाढ़ी में तिनका, फरमान को भी डर था, फरजान को डर था, और यह डर इन दोनों को खाने लगता है। इन्हें लगता है कि अगर जीशान रहा तो आज नहीं कल तो मुंह जरूर खोलेगा, इसलिए अब इस जीशान को रास्ते से हटा देना चाहिए। रास्ते से हटाने का प्लान बनता है, लेकिन प्लान भी ऐसा बेलप्रूफ हो कि न कत्ल का पता चले ना ही कभी लाश मिले। क्योंकि ये दोनों में से कोई एक चीज़ हो गई तो ये दोनों फंस जाएंगे, फंसने के बाद जेल जाना पड़ेगा। सारा प्लान ये दोनों बैठ के बनाते हैं और बनाने के साथ ही प्लान को अप्लाई करने के लिए एक दिन चुनते हैं। वो दिन भी आता है, मुकीम जाता है फल वगैरह बेचने के लिए, और इसी बीच जो चाचा फरमान है वो जीशान से कहता है कि चलो यार कुछ बात करते हैं, तुम गुस्सा हो, हमें लगता है कि हमने गलत किया है, लेकिन कम से कम इस गलती को सुधारने का एक मौका देना चाहिए, और इंसान तो गलती का पुतला है। अब अपने चाचा की ये बात जब बारह साल का बच्चा सुनता है तो जैसा भी था, परिवार का सदस्य था, वो पिघल जाता है। पिघलने के साथ साथ फरमान के साथ जाने लगता है। फरमान उसको अपने साथ लेके वहीं की छीछामई नहर के पास जाता है। जाने के बाद अचानक से थोड़ी बहुत बात करता है, बात करने के साथ साथ अचानक से जीशान के ऊपर टूट पड़ता है। अब एक तरफ तीस बत्तीस साल का एक नौजवान, एक तरफ बारह साल का बच्चा। बच्चा फौरन ही कमज़ोर हो जाता है। जीशान का गला फरमान दबाता है, दबाने के बाद उसका कत्ल करता है। कत्ल करके लाश को उसी छीछामई नहर में फेंक देता है। फेंकने के बाद वापस अपने घर चला जाता है। फरजाना भी जानबूझ के कहीं बाहर निकल जाती ताकि घर पे पहले मुकीम पहुंचे, फरजाना बाद में पहुंचे, ताकि सवाल जो मुकीम फरजाना से करने वाला हो ये सवाल फरजाना खुद मुकीम से करे कि पहले तुम आए थे तो बच्चे कहाँ हैं। अब पुलिस वाले जब ये कहानी सुन रहे थे तो सबसे पहले एक टीम भेजते हैं इस छीछामई नहर के पास कि जल्द से जल्द लाश बरामद की जाए ताकि बॉडी का पोस्टमार्टम हो, अंतिम संस्कार हो, सारी चीज़ें हों। पुलिस की गोताखोर की सारी टीमें जो थी उस नहर के पास जाती है। जाने के बाद नहर में लाश ढूंढी जाने लगती है। पूरा का पूरा दिन नहर में लाश ढूंढा जाता है, लेकिन वहाँ पे कुछ भी नहीं मिलता। एक दिन गुजर गया, दो दिन गुजर गया। अब जब कहीं से पूरे नहर में लगभग बीस तीस किलोमीटर चालीस किलोमीटर तक उस नहर में लाश ढूंढी जा रही थी और कहीं से लाश मिलती ही नहीं, तो पुलिस वालों की फिर से हवा खराब होती है। क्योंकि किसी भी मर्डर को इस्टेब्लिश करने से पहले लाश का मिलना ज़रूरी है। अगर लाश नहीं मिली तो मर्डर कभी भी इस्टेब्लिश नहीं हो सकता। मैंने ऐसे ही आपको शहाबुद्दीन की कहानी सुनाई थी जिसमें न लाश मिली ना ही मर्डर इस्टेब्लिश हुआ। अब पुलिस वाले फिर परेशान होते हैं कि भले इसने एक बार जुर्म कर लिया लेकिन लाश ढूंढनी है।
पुलिस वाले एक दिन, दो दिन, तीन दिन लगातार पूरे नहर की खाक छानते हैं, लेकिन पुलिस वालों के हत्थे कुछ भी नहीं लगता। पुलिस वाले फिर बेचारे निराश होते हैं, हताश होते हैं कि केस सुलझने के बाद भी ये कातिल बच जाएगा। लेकिन इसी बीच इटावा के बकेवर नहर के पास, यानी इस घटनास्थल से लगभग 70 से 80 किलोमीटर दूर, एक बच्चे की लाश मिलती है। लाश मिलती है, वहाँ मिलने के बाद आसपास के इलाकों में पूछताछ की जाती है, लेकिन जब कहीं से भी उस लाश को पहचानने वाला कोई नहीं था तो आसपास के ज़िलों में उस लाश की फ़ोटो और उसका डिस्क्रिप्शन भेजा जाता है और ऐसा ही एक डिस्क्रिप्शन कुंवर एसपी रणविजय सिंह के पास आता है। अब एसपी साहब जब डिस्क्रिप्शन को पढ़ते हैं तो उन्हें फ़ौरन लग जाता है कि डिस्क्रिप्शन तो इस जीशान से मैच कर रहा है। फ़ौरन जीशान के पिता मुकीम को ले जाके लाश की शिनाख्त कराई जाती है और जैसे ही लाश को पिता देखता है वो रोने लगता है और कहता है ये मेरे बच्चे की लाश है। चूँकि तीन चार दिनों तक या फिर कायदे से कहें तो एक हफ्ते तक लाश नहर में रही थी, इसलिए लाश बुरी तरह सड़ चुकी थी। अब एक पिता अपने 12 साल के बच्चे की जब सड़ी लाश देखता है तो उसके दिल पे क्या गुजरती है, ये आपको बताने की जरूरत नहीं। पुलिस वाले उसको समझाते हैं, ढांढस बधाते हैं, बॉडी को कब्जे में लेते हैं, पोस्टमार्टम के लिए भेजते हैं। पोस्टमार्टम होता है, पोस्टमार्टम रिपोर्ट आती है, बॉडी घर पे आती है और पुलिस सुरक्षा और आसपास के सैकड़ों लोगों के बीच उस 12 साल के जीशान की अंतिम संस्कार कर दिया गया है। बाकी पुलिस अभी इस मामले पे जांच पड़ताल और कर रही है, लेकिन जो कुछ इकबाल जुर्म था उसके चाचा का वो इतना सा था। बहरहाल अब ये मामला कोर्ट में जाएगा, कोर्ट से सज़ा जो होनी होगी होगी और इस मामले में क्या सज़ा होनी चाहिए आप अपने हिसाब से ज़रूर बताइएगा। और ऐसी ही कहानी सुनने के लिए वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि रात 10 बजे मैं डेली ऐसी किसी न किसी कहानी के साथ आपके सामने आता रहता हूँ। तो फिलहाल ये थी पूरी कहानी। अब आपसे कल फिर मुलाकात हुई किसी दूसरी कहानी के साथ। तब तक अच्छे रहिए, खुश रहिए, अपना ख्याल रखिए, अपने देश का ख्याल रखिए। जय हिंद, वंदे मातरम।